हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल maths sir में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है NUMBER OF ZEROS, या हिंदी में इसको बोलते हैं शुन्यों की संख्या। ठीक है, इसमें हम बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस तक का कवर करेंगे। तो आज की क्लास में ये पार्ट वन रहेगा जिसमें मैं आपको बिल्कुल बेसिक बताने वाला हूँ। ठीक है, कि NUMBER OF ZEROS क्या होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं और कैसे निकाले जाते हैं। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले NUMBER OF ZEROS, इस टर्म का क्या मतलब होता है पहले वो समझ लीजिए। एक नंबर लिखा हुआ है, फॉर एग्जांपल 452300। इसमें अगर आपसे पूछा जाए कि NUMBER OF ZEROS बताइए, तो इस चीज़ का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि इसके लास्ट में, ये जो लास्ट में राइट साइड से आप देख रहे हो, राइट साइड से ला, लास्ट में राइट साइड से कितने NUMBER OF ZEROS हैं, यहाँ पर आप देख के बता सकते हो कितने जीरोस हैं, दो। ये इसका मीनिंग होता है। ठीक है, हिंदी में बोला जाता है शुन्यों की संख्या। मतलब कोई अगर आपको नंबर दिया है तो आपको देखना है कि उसके लास्ट में राइट साइड में लास्ट में कितने जीरोस आ रहे हैं, वो आपको निकालना है। ठीक, तो NUMBER OF ZEROS का मतलब समझ में आ गया, कोई भी संख्या है उसके लास्ट में कितने जीरो हैं वो हमें बताना है। ठीक, चलिए इतना क्लियर हो गया। अब एग्जाम में इतना आसान सवाल तो आएगा नहीं कि आपको एक नंबर दे दे, जैसे एग्जांपल 2570 ऐसा नंबर दे दे और आपसे पूछे कि लास्ट में NUMBER OF ZEROS बताइए, तो आप बता दोगे एक। इतना आसान क्वेश्चन नहीं आता एग्जाम में। ठीक है, तो एग्जाम में कैसा सवाल आता है? एग्जाम में इस तरह का सवाल आता है। ये क्या लिखा हुआ है देखिए, one into two into three into four into five into six into seven into eight into nine into ten. हमसे ये पूछा जा रहा है कि अगर इन सभी नंबर्स को मल्टीप्लाइड कर दें तो NUMBER OF ZEROS कितने आएंगे, ये हमें बताना है। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो NUMBER OF ZEROS तो बाद में निकालेंगे हम। सबसे पहले इतना बड़ा जो ये डिजिट लिखा हुआ है इसको लिखने का कोई शॉर्टकट होना चाहिए, है ना। जैसे अभी तो दस तक लिखा है, मान लो सौ तक लिखना हो तो, या एक हज़ार तक लिखना हो तो, या एक लाख तक लिखना हो तो, क्या आप यही करते रहोगे one into two into three? सबसे पहले NUMBER OF ZEROS निकालने से पहले हमें इसको लिखना बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, है ना, कि इसको हम कैसे लिखें। या तो आप ऐसे लिख सकते हो एक से दस तक के संख्याओं का गुणनफल, ऐसा लिख सकते हो। लेकिन इतना लंबा बार बार तो आप लिखोगे नहीं, है ना। पहला सवाल तो यही है कि इतना लंबा हम बार बार क्यों लिखेंगे। तो हमें क्या चाहिए, एक ऐसा सिंबल चाहिए, एक ऐसा मैथमेटिकली एक सिंबल अगर हो जिससे हमें ये पता चल जाए कि हमें इस नंबर को एक से लेके दस तक मल्टीप्लाइड करना है। ठीक, तो मैथ्स में ऐसा एक सिंबल बनाया गया है जिससे आप इसको एक वर्ड में लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो? एक वर्ड में। कैसे लिखोगे? वो सिंबल क्या है, उस सिंबल को ऐसे बनाया जाता है। देखो ये ऐसा एक लाइन और उसके नीचे पॉइंट, या फिर इसी सिंबल को ऐसा भी बनाया जाता है। ठीक, इसका नाम क्या है? इसका नाम है फैक्टोरियल। क्या नाम है? फैक्टोरियल, या शॉर्टकट में बोलना है तो फैक्ट। ठीक, इस वाले में इसके आगे नंबर लिखा होता है, मतलब टेन, और यहाँ पर इसके अंदर नंबर लिखा होता है। इसको क्या पढ़ते हैं? इसको पढ़ते हैं टेन पहले लिखा हुआ है तो इसको पढ़ेंगे टेन फैक्टोरियल। इस सिंबल को पढ़ते हैं फैक्टोरियल और नंबर लिखा है तो टेन फैक्टोरियल। यहाँ पर फैक्टोरियल पहले आ रहा है फिर टेन आ रहा है, तो इसको पढ़ते हैं फैक्टोरियल टेन। दोनों का सेम मतलब है, या तो आप टेन फैक्टोरियल लिख दो या फिर क्या लिख दो, फैक्टोरियल टेन। इसका सेम वही मीनिंग होता है जो इसका मतलब होता है। ठीक, आप ये इसका मतलब कैसे समझोगे मैथमेटिकली, इसका क्या मीनिंग है? तो टेन फैक्टोरियल का मतलब होता है कि one into two into three up to कहाँ तक, दस तक मल्टीप्लाई। ठीक है, या फैक्टोरियल टेन का ये मतलब होता है। तो पहली समस्या सॉल्व हो गई कि हमें ये इतना लंबा लिखना नहीं पड़ेगा। ठीक है, अब मान लो ऐसा लिखा है ट्वेंटी फैक्टोरियल, तो आप अंडरस्टूड समझ जाओगे कि one into two into three dash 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 कहाँ तक जाएगा, ये ट्वेंटी तक मल्टीप्लाइड होगा। ठीक है, अब ये हो कैसे रहा है, तो देखिए जैसे टेन फैक्टोरियल लिखा है, टेन फैक्टोरियल लिखा है, तो इसमें से अगर आप टेन कॉमन ले लोगे तो टेन इंटू में आ जाएगा, और इसके अंदर इसका नियम होता है कि जब भी आप इस नंबर को बाहर निकालोगे तो इसमें से एक माइनस करना पड़ेगा और फिर लग जाएगा फैक्टोरियल। तो ये क्या हो जाएगा, दस अगर आपने निकाल लिए तो दस इंटू में आ गया और दस माइनस एक क्या हो गया, नाइन फैक्टोरियल। वैसे ही अगर आप इसको नाइन को भी बाहर निकाल लो तो टेन तो पहले से है, टेन इंटू नाइन, अब नाइन को भी अगर आप बाहर निकालोगे फैक्टोरियल से तो ये आ जाएगा eight minus one into factorial, into नहीं एट माइनस वन फैक्टोरियल। अब इसका क्या मतलब हो जाएगा, ten into nine into, sorry ये एट नहीं आएगा नाइन आएगा, है ना, नाइन माइनस वन फैक्टोरियल। और यहाँ अगर नाइन माइनस वन करोगे तो ये हो जाएगा एट फैक्टोरियल।
ठीक है, मतलब अगर आप उस नंबर को बाहर निकालोगे तो ये एक माइनस होता जाएगा। अगर मैं ऐसे ही लिख दूं कि दस गुणित नौ गुणित आठ, आठ को भी निकाल लूँ तो ये कितना बचेगा, सेवन फैक्टोरियल। सेवन को भी निकाल लूँ तो छः फैक्टोरियल, छः को भी निकाल लूँ तो पाँच फैक्टोरियल, पाँच भी निकाल लूँ तो चार फैक्टोरियल, फिर चार को भी निकाल लूँ तो तीन फैक्टोरियल, तीन भी निकाल लूँ तो दो फैक्टोरियल, फिर दो भी निकाल लूँ तो वन फैक्टोरियल। ठीक है, अब यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आती है, वन फैक्टोरियल। अगर आप वन को भी निकालोगे तो इंटू में वन आ जाएगा और क्या जाएगा, वन माइनस वन फैक्टोरियल, मतलब ये क्या हो जाएगा, जीरो फैक्टोरियल। फिर आप बोलो जीरो को भी निकालेंगे तो फिर माइनस वन आ जाएगा। तो जीरो फैक्टोरियल की जो वैल्यू रखी गई है वो कितनी होती है, वो वन होती है। ठीक है, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना, सिर्फ कहाँ तक जाना है आपको, वन तक ही जाना है। मतलब दस फैक्टोरियल क्या मतलब जाएगा, दस गुणित नौ गुणित आठ गुणित सात डैश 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 कहाँ तक, वन तक। उसके बाद फैक्टोरियल खत्म हो जाता है, क्योंकि जीरो फैक्टोरियल जैसे ही आ जाएगा तो उसकी वैल्यू हो जाएगी वन, वन का मल्टीप्लाई करोगे तो वही नंबर बन जाएगा। क्लियर? तो आप फैक्टोरियल के बारे में अच्छे से इन्फॉर्मेशन हो गई आपको, फैक्टोरियल क्या चीज़ है, मतलब ये समस्या तो हमारी सॉल्व हो गई। ठीक, अब NUMBER OF ZEROS में फिर से आ जाते हैं हम, लेकिन थोड़ा सा फैक्टोरियल के बारे में और जान लेते हैं। देखिए फैक्टोरियल का सिंबल मैंने आपको बता दिया, फैक्टोरियल लिखा जाता है पूरा, या फिर फैक्ट लिखा जाता है, और या फिर ये सिंबल बना दो आप, या फिर ये वाला सिंबल बना दो। ठीक है, अब मान लो ऐसा लिखा है एन फैक्टोरियल। ठीक, तो एन फैक्टोरियल का क्या मतलब है, अगर मैं एन को बाहर निकाल लूँ, इनटू में आ जाए तो यहाँ क्या हो जाएगा, एन माइनस वन फैक्टोरियल। ठीक है, अगर मैं एन माइनस वन को भी निकाल लूँ तो n into n minus one, फिर क्या आ जाएगा इनटू में एन माइनस वन था, फिर एक माइनस और लग जाएगा ऐसा, तो ये क्या हो जाएगा n into n minus one into n minus two factorial. मतलब इससे अगर आप नंबर निकालते जाओगे तो एक एक संख्या माइनस होती जाएगी। अगर आपने एन माइनस टू भी निकाल लिया तो ये हो जाएगा इंटू में एन माइनस थ्री फैक्टोरियल। ठीक है, अब समझ में आ गया, n into n minus one into n minus two और इंटू एन माइनस थ्री भी अगर निकाल लिया आपने तो ये हो जाएगा एन माइनस फोर फैक्टोरियल। ऐसे करके फैक्टोरियल बढ़ता जाता है। तो हमें बार बार one into two into three ना लिखना पड़े, इसके लिए मैथमेटिशियंस ने इस सिंबल को ईजाद किया है। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम, फैक्टोरियल बोलते हैं। और उसका मतलब क्या होता है, बिल्कुल कंटिन्यूअस कंटिन्यूटी में नंबर्स का क्या होना, मल्टीप्लाइड होना। ठीक है, तो सवाल जो होगा वो इसी तरह से आएगा कि ट्वेंटी फैक्टोरियल में बताइए NUMBER OF ZEROS कितने हैं। अब क्लियर हो गया, आगे समझ में। चलिए अब वापस से हम उसी में आ जाते हैं। हमें निकालना था क्या, NUMBER OF ZEROS. तो ये क्या लिखा हुआ है, टेन फैक्टोरियल लिखा हुआ है, ठीक। मतलब क्या है, one into two into up to ten तक। तो अब फैक्टोरियल हम समझ गए। अब हम वापस से NUMBER OF ZEROS में आ जाते हैं कि NUMBER OF ZEROS कितने होंगे। तो कैसे निकालोगे, देखो NUMBER OF ZEROS इस पूरे का जब मल्टीप्लाइड अगर आप कर दो, पहले मैं डायरेक्ट इसका मल्टीप्लाइड करके आपको बता रहा हूँ कि पूरे का अगर मल्टीप्लाइड करोगे तो ये आंसर आएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख के बता सकते हो कि NUMBER OF ZEROS कितने आ रहे हैं, दो आ रहे हैं, ठीक। NUMBER OF ZEROS कितने आ रहे हैं, दो आ रहे हैं। लेकिन यहाँ तो आपने मल्टीप्लाइड कर लिया, दस तक नंबर थे, मान लो सौ तक आ जाएंगे तो क्या सौ तक मल्टीप्लाइड करोगे? अब तो नहीं होगा। सौ तक भी कर लिए तो एक लाख आ गया तो क्या करोगे, अब भी दिक्कत हो जाएगी। तो इसके लिए हमें क्या कॉन्सेप्ट लगाना चाहिए, ठीक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर NUMBER OF ZEROS टू आ रहे हैं, उसके लिए आपको करना ये है कि सबसे पहले आप दस लिख लो। आप ये देखो NUMBER OF ZEROS, ZEROS बनते कैसे हैं, ZEROS कैसे बनते हैं किसी भी नंबर में। जैसे मान लो टू थ्री फाइव जीरो लिखा है तो इसमें टू थ्री फाइव और इंटू अगर आप कर दो दस तो ये क्या बन जाएगा, यहाँ पर ये ज़ीरो बन जाएगा। मतलब NUMBER OF ZEROS बनाने वाला जो फैक्टर है वो क्या है, टेन है, ठीक है। मतलब हमें क्या निकालना है, नंबर ऑफ टेन निकालना है, ठीक। मतलब किसी भी नंबर में अगर हमें ऐसे लगातार क्या दिए हैं, कोई नंबर्स दिए हैं जो मल्टीप्लाइड हो रहे हैं, तो हमें उसमें क्या करना है, नंबर ऑफ टेंस फाइंड करना है। दस कितने बार आ रहा है, अगर हम ये निकाल ले तो हमें NUMBER OF ZEROS पता चल जाएंगे, क्योंकि यहाँ दस कितने बार आ रहा है, इसको हम इंटू में सौ लिख सकते हैं, मतलब दस की पावर ये दो बार आ रहा है तो दस कितने बार हो गया, दो बार, तो NUMBER OF ZEROS कितने हो गए, टू। तो हमें क्या निकालना है, बेसिकली हमें निकालना है कि दस कितने बार आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको एक सवाल यहाँ पर छोड़ रहा हूँ, उसको मैं आगे बताऊंगा कि हम डायरेक्ट नंबर ऑफ टेंस नहीं निकालते, ठीक, मतलब डायरेक्ट हम दस नहीं निकालेंगे। अब क्यों नहीं निकालेंगे उसका जवाब आपको आगे मिलेगा। क्यों नहीं निकालेंगे, देखिए दस जो है हम दस नहीं निकाल रहे, ठीक, तो हम क्या निकालेंगे ताकि हमको NUMBER OF ZEROS पता चल जाए। पहले आप इसका क्या कर लीजिए, प्राइम फैक्टराइजेशन, प्राइम फैक्टराइजेशन, इसकी प्राइम फैक्टर बना लो। प्राइम फैक्टर समझते हो, मतलब इसको लिखा जा सकता है टू इंटू फाइव, इसको क्या लिखा जा सकता है, टू इंटू फाइव लिखा जा सकता है, ठीक है। ये हो गया प्राइम फैक्टराइजेशन, मतलब इससे बेसिक और कोई संख्या में ये नहीं टूटेगा। तो हमें क्या निकालना है, हमें दस नहीं निकालना, हमें निकालना है टू और फाइव।
ठीक है, मतलब या तो हम दो निकाल लें या पाँच निकाल लें, हमें इन दो नंबर को निकालना पड़ेगा, या फिर हो सकता है दोनों की वैल्यू निकालनी पड़े, है ना, तभी हम बता सकते हैं कि इसमें NUMBER OF ZEROS कितने होंगे। अब फिर एक और प्रॉब्लम आ गई कि अगर हमें कोई सवाल दिया है तो क्या हम नंबर ऑफ टूज फाइंड करते रह जाएंगे या फिर नंबर ऑफ फाइव फाइंड करते रह जाएंगे। यहाँ तो दो डिजिट आ गए तो प्रॉब्लम हो जाएगी। इस समस्या को सॉल्व करने के लिए मैं आपको एक बहुत बेस्ट तरीका बता रहा हूँ, उसको आप समझ लो। ठीक है, कैसे आपको निकालना है, कोई एक ही डिजिट निकालना है, ठीक, क्योंकि सवाल अगर आप दो दो डिजिट निकालोगे ना तो बहुत लेंदी हो जाएगा। अब हम दो डिजिट में से एक ही डिजिट निकालेंगे, क्यों निकालेंगे इसका जवाब मैं अभी आपको बताता हूँ। तो देखिए दो और पाँच, सबसे पहले हम यहाँ पर क्या देखते हैं, अगर आप one into two into three up to ten तक करते हो तो इसमें अगर हम नंबर ऑफ क्या निकालें, टूज निकालें, ठीक है, नंबर ऑफ टूज कितने आएंगे, देखो ध्यान से समझना, एक बार दो यहाँ आएगा, फिर तीन को नहीं लेंगे, फिर क्या आएगा चार, तो चार को क्या लिख सकते हैं टू इंटू टू, फिर छः आएगा तो छः में क्या होगा टू इंटू थ्री होगा, फिर क्या आएगा छः के बाद सात, सात में टू नहीं आता, फिर आठ, आठ में टू का मतलब two into two into two, फिर क्या आएगा नौ में टू नहीं आता, फिर आएगा दस में टू आएगा क्या टू इंटू फाइव। तो नंबर ऑफ टूज कितने हो गए, एक, फिर यहाँ पर दो, तीन, मतलब एक फिर तीन, सॉरी एक और दो तीन और एक चार और तीन सात और एक आठ, मतलब नंबर ऑफ टूज कितने आ रहे हैं, दो की पावर आठ आ रहे हैं। वैसे ही अगर आप नंबर ऑफ फाइव निकाल लो, फाइव्स, तो नंबर ऑफ फाइव्स कितने आ रहे हैं देखो, अगर एक से मल्टीप्लाइड करोगे तो पाँच यहाँ आएगा पाँचवें रैंक पे, फिर छः आएगा, फिर सात आएगा, फिर डैश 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 दस आएगा, तो दस को हम लिख सकते हैं फाइव इंटू टू, मतलब पाँच यहाँ आएगा। तो नंबर ऑफ टूज कितने हो गए हमारे पास, number of twos, sorry number of five कितने हो गए, दो बार हो गए। ठीक है, अब आपके पास नंबर ऑफ टूज भी है, नंबर ऑफ फाइव्स भी है, तो ध्यान से समझना, नंबर ऑफ टूज भी है, नंबर ऑफ फाइव्स भी है। अगर फाइव दो बार आ रहा है और दो आठ बार आ रहा है, तो इस कंडीशन में कितने दस बन सकते हैं, आप खुद देखिए कितने दस बनेंगे। ये पाँच की पावर दो है, यहाँ अगर दो की पावर दो को कॉमन ले लो और दो की पावर छः अलग लिख लो, ये क्या हो जाएगा, पाँच गुणे दो की होल पावर दो हो जाएगा, ये इंटू दो की पावर क्या हो जाएगा छः, मतलब ये हो जाएगा दस की पावर दो और इंटू दो की पावर छः, मतलब दस कितने बन गए, दस बन गए कितने, दो बार। ठीक है, तो यहाँ से आपको क्या समझ में आया, पाँच निकालना चाहिए कि टू निकालना चाहिए। यहाँ से समझ में ये आया कि पाँच और टू की बात नहीं है, बात किसकी है, जो नंबर कम बार रिपीट हो, क्या हो, जो नंबर कम बार आए। पाँच कम बार आ रहा है तो देखिए उतने ही क्या बन रहे हैं, दस बन रहे हैं।
अगर दो कम बार आ रहा होता तो उतने ही दस बनते। जो संख्या मतलब पाँच और दो में से जितने कम बार लेस बार आएगी उतने ही क्या बनेंगे, ZEROS बनेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कौन कम बार आ रहा है, पाँच कम बार आ रहा है। तो अब आप समझ गए हमें क्या निकालना है, नंबर ऑफ फाइव्स निकालना है। अब एक सवाल और है कि नंबर ऑफ फाइव कम क्यों आ रहे हैं, तो उसका आंसर ये है पाँच कम बार क्यों रिपीट हो रहा है, पाँच कम बार क्यों आ रहा है, क्योंकि अगर आप one into two into three dash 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 कहाँ तक टेन तक अगर देखोगे तो देखिए दो जो है, दो जो संख्या है वो हर दूसरे स्थान पर आ रही है। मतलब दो के बाद चार, फिर चार के बाद छः, फिर छः के बाद आठ, फिर आठ के बाद दस, मतलब दो जो है वो दो दो के गैप में आ रहा है। ठीक, और दो दो के गैप दस में बहुत सारे बन जाएंगे। अगर आप पांच देखो तो पांच कहाँ आ रहा है, पांच हर पांचवें स्थान पर आ रहा है, ये फिफ्थ रैंक पे। एक बार पांच पांचवें रैंक पे आ गया तो अगली बार दसवें रैंक पे आएगा, मतलब यहाँ पांच पांच का डिफरेंस है और यहाँ दो दो का डिफरेंस है। इसका मतलब ये हुआ कि संख्या जितनी बड़ी होगी उतने ही कम बार रिपीट होगी। आप समझ में आया? मतलब ये अगर लगातार कोई संख्याएं लिखी हैं उसमें आप जितना बड़ा नंबर ले रहे हो वो उतने ही कम बार रिपीट होता है। ठीक है, और जितना छोटा नंबर ले रहे हो वो उतने ही ज़्यादा बार रिपीट होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसके बीच में गैप कम होता है, इसलिए वो अपने गैप के हिसाब से रिपीट होता है। पाँच बड़ी संख्या है, पाँच में ज़्यादा गैप है इसलिए वो ज़्यादा बार कम बार आ रहा है, और दो छोटी संख्या है उसमें गैप कम है इसलिए वो ज़्यादा बार आ रहा है। इसलिए हम जब भी NUMBER OF ZEROS फाइंड करेंगे तो हम हमेशा NUMBER OF ZEROS के लिए क्या देखेंगे, लगातार संख्याओं में क्या देखेंगे, पाँच देखेंगे। ठीक है, ये जब लगातार संख्याएं आएंगी तब के लिए बता रहा हूं, बाकी हम केस ओरिएंटेड, सवाल ओरिएंटेड भी अप्रोच हम देखेंगे, कई बार ये चेंज भी हो जाता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपको क्या करना है, नंबर ऑफ फाइव ही काउंट करना है। क्लियर है आगे समझ में? मतलब हमें क्या करना है, नंबर ऑफ फाइव अगर हम निकाल लें तो हमारा काम बन जाएगा कि कितने ZEROS आ रहे हैं। ठीक है, आगे समझ में? चलिए अब आगे देखते हैं। अब देखिए स्टूडेंट, मतलब फैक्ट, ये फैक्टोरियल टेन लिखा था, ठीक, इसमें हमें क्या करना है, नंबर ऑफ क्या निकालना है, फाइव्स निकालना है, तो हमारा काम हो जाएगा। अब पिछले स्लाइड में देखो नंबर ऑफ फाइव कितनी बार आ रहा था, दो बार, तो उतने ही क्या आ रहे थे, जीरो आ रहे थे, मतलब हमें नंबर ऑफ फाइव निकालना है। ठीक, अब आप ध्यान से देखिए ये नंबर ऑफ फाइव आपको निकालना है, तो आप यहाँ पर तो छोटी संख्या है, दस तक गुणा है, तो आपने गुणा करके भी निकाल सकते हो कि नंबर ऑफ फाइव कितने आएंगे, पर इसका कोई ना कोई क्या होना चाहिए, मेथड होना चाहिए निकालने का। ठीक है, क्या होना चाहिए, मेथड होना चाहिए। तो वो मेथड आप समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है कि अगर लगातार नंबर दिए हों ठीक है, अगर लगातार नंबर दिए हों तो आपको कोई भी प्राइम नंबर अगर निकालना है, ध्यान से सुनना, कोई भी प्राइम नंबर, पाँच क्या है, प्राइम नंबर है, कोई भी प्राइम नंबर अगर निकालना है कि कितने बार आ रहा है, तो उसके लिए तरीका ये होता है कि जो नंबर लिखा हुआ है टेन फैक्टोरियल, उसमें क्या करो, पाँच का भाग दो। कितने बार भाग देना है, पाँच दूनी दस, दो बार हो गया। जब तक भाग देना जब तक ये आंसर जो है इस भाग देने वाले नंबर से क्या ना आ जाए, छोटा ना आ जाए। ठीक है, क्या ना आ जाए, छोटा ना आ जाए। तो पाँच दूनी दस, ये एक ही बार में इससे छोटा आ गया, मतलब कितने पाँच आएंगे, दो बार पाँच आएंगे। अगर आपको इसमें नंबर ऑफ टूज निकालना है, क्या निकालना है, नंबर ऑफ टूज, दो क्या है, प्राइम नंबर है, तो नंबर ऑफ टूज अगर आपको निकालना है तो दस में आप दो का भाग दो, कितने बार, पाँच बार जाएगा। क्या इसका आंसर पाँच आया, ये इससे छोटा है, नहीं है, तो फिर से भाग दो, पाँच में फिर तो दो दूनी चार, जितने बार जा रहा हो उतने बार देना है, शेषफल नहीं लेना आपको। दो दूनी चार, दो बार गया, अभी भी ये इसके बराबर है, इससे छोटा नहीं आया, मतलब फिर से आप दो का भाग दोगे, ये क्या हो जाएगा, एक आ जाएगा। ठीक है, अब इनको आप जब जोड़ोगे तो कितना आएगा, आठ, और यही नंबर ऑफ क्या कहलाता है, टूज कहलाएगा। ठीक है, तो ये तरीका है प्राइम नंबर निकालने का किसी भी लगातार मल्टीप्लाइड होने वाली संख्याओं में, मतलब तब तक डिवाइड देना जब तक वन ना आ जाए। तो आपको लग रहा होगा ये पाँच क्या है, तो स्टूडेंट ये नंबर ऑफ टूज है जिनकी पावर क्या दी हो, वन हो। ये जो दो आ रहा है, ये दो, ये दो की पावर दो है, और ये क्या आ रहा है, ये दो की पावर तीन है, मतलब दो जो है वो पांच बार आ रहा है। इसमें दो की पावर दो कितनी बार आ रहा है, मतलब चार कितनी बार आ रहा है, इसमें दो बार आ रहा है, और दो की पावर तीन का मतलब आठ, आठ, दो की पावर तीन कितने बार फॉर्म में आ रहा है, ये एक बार आ रहा है। ठीक है, तो नंबर ऑफ टूज अगर आपको निकालना है तो वो इस तरीके के आपको मेथड लगाना पड़ेगा। वैसे ही नंबर ऑफ फाइव के लिए भी, अगर नंबर ऑफ थ्रीज आपको बताना है कि नंबर ऑफ थ्रीज कितने आ रहे होंगे, तो दस में तीन का भाग दीजिए, तीन तिया नौ, फिर तीन बटे तीन करोगे तो एक आ जाएगा, मतलब ये इनको जोड़ दीजिए कितने बार आ गया, नंबर ऑफ थ्रीज कितने हो जाएंगे इसमें, चार हो जाएंगे, तो तीन कितने बार आ जाएगा, चार बार आ जाएगा। अब क्लियर है। अब देखिए इतना आपको समझ में आ गया, हमें नंबर ऑफ क्या निकालना है, फाइव्स निकालना है। ठीक है, हमने नंबर ऑफ फाइव निकाल ली, कितने बार आ रहा है, दो बार। नंबर ऑफ टूज निकाल ली, कितने बार आ रहा है, आठ बार। लेकिन दोनों में से कम कौन आएगा, ऑलवेज बड़ी संख्या कम आएगी जो कि पाँच है, तो हम हमेशा क्या निकालेंगे, नंबर ऑफ फाइव्स निकालेंगे, और वो जितने बार आ रहा होगा उतने में ही हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है। अब देखिए अभी मैंने पिछले स्लाइड में आपको बताया था कि 10 का जो डिवाइड है वो हमने डायरेक्ट क्यों नहीं दिया, ठीक है। 10 का जो डिवाइड मैंने डायरेक्ट क्यों नहीं दिया, इसका आंसर मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे अगर आप 10 का डिवाइड देते, मान लो 10 फैक्टोरियल है, उसमें 10 ही का डिवाइड देना है आपको, तो 10 का देते तो कितना आता आंसर, 1 आता, जो कि इससे छोटा हो जाता, इसके बाद तो डिवाइड जाएगा नहीं। अगर आप 10 से डिवाइड दोगे तो क्या आपका आंसर सही आ रहा है क्या? देखो यहाँ तो दो ज़ीरो आ रहे हैं, लेकिन 10 से डिवाइड देने में कितना आ रहा है, एक जीरो आ रहा है, ठीक है। अब इसका रीज़न ये है कि 10 क्या है, 10 है कंपोजिट नंबर। 10 क्या है, कंपोजिट नंबर है 10, ठीक है। तो जब कंपोजिट नंबर का डायरेक्ट डिवाइड दे के निकालोगे तो आंसर क्या हो जाएगा, ये गलत आने लगेगा, ठीक है। कई बार सही भी आ सकता है, ऐसा नहीं है, लेकिन कई बार गलत भी आ सकता है। और यहाँ पर देखिए गलत आ रहा है आंसर। तो जो डिवाइड है वो नंबर को क्या करने के बाद देना है, प्राइम फैक्टराइजेशन करने के बाद ही देना है आपको, ठीक है। क्योंकि ये जो मेथड है ये कहाँ पर लगेगी, प्राइम नंबर्स पर लगेगी। मतलब कोई भी नंबर अगर आपको निकालना है तो पहले आप उसको बेसिक मल्टीप्लिकेशन प्राइम फैक्टराइजेशन कर लो, फिर उसके प्राइम फैक्टर्स की संख्या निकाल लो, तब आपका आंसर सही आ जाएगा। मतलब ये जो अप्रोच है वो किसके लिए है, प्राइम नंबर्स के लिए। और 10 कैसा नंबर है, 10 कंपोजिट नंबर है, इसलिए इसका हमने डिवाइड नहीं दिया। तो यही इसका रीज़न था। अगर आप डायरेक्ट डिवाइड एक निकालोगे तो आपके NUMBER OF ZEROS क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये कंपोजिट नंबर है और ये रूल कहाँ लगता है, प्राइम नंबर्स पे लगता है। अब क्लियर हो गया, आ गया समझ में बहुत अच्छे से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल्स बताता हूँ मैं आपको, बिल्कुल बेसिक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक, ताकि आपको ईजिली क्लियर हो जाए। यहाँ लिखा है 2 की पावर 7 इंटू 5 की पावर 8। अब आप ऑब्वियस सी बात यहाँ देखकर बता सकते हो कि NUMBER OF ZEROS कितने बनेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कोई नंबर नहीं लिखा है 1 इंटू 2 इंटू 3, सिर्फ पावर दी है तो आप देख के बता सकते हो। देखो हर बार 5 चेक करना ज़रूरी नहीं है, वो सवाल पे डिपेंड करता है। जब लगातार नंबर दिए हों मल्टीप्लाइड में तब आपको 5 निकालना है, लेकिन अगर ऐसा नंबर दिया हो तब आप क्या करोगे, यहाँ पर जिसकी पावर कम हो, जो कम बार रिपीट हो रहा हो, क्या हो रहा हो, कम बार रिपीट हो रहा हो, उसकी जो पावर होगी वो ही आंसर होगी। जो नंबर कम बार रिपीट हो, 5 8 बार आ रहा है और 2 7 बार आ रहा है, तो कम बार कौन आ रहा है, 2 आ रहा है। इसका मतलब NUMBER OF ZEROS कितने बनेंगे इसमें, 7 बनेंगे। क्यों? यहाँ 2 की पावर 7 इंटू 5 की पावर 7 लिख लो इसको, और अलग से 5 लिख लो, ये 5 दूनी 10, ये पेयर बन जाएगा, कितने बार, 7 बार, और ये एक्स्ट्रा बच जाएगा क्योंकि इसका कोई पेयर नहीं है, तो NUMBER OF ZEROS कितने हो गए, 7 हो गए। ठीक, आगे समझ में। यहाँ देखिए यहाँ पावर कम किसकी है, पाँच की पावर कम है या दो की पावर कम है? तो पाँच की पावर नौ है और दो की पावर है चौदह। यहाँ पाँच कम बार रिपीट हो रहा है, मतलब NUMBER OF ZEROS कितने बनेंगे यहाँ पर, नौ बनेंगे। क्यों बनेंगे? क्योंकि पाँच की पावर नौ लिख दो और दो की पावर यहाँ नौ लिख दो और ये हो जाएगा दो की पावर पाँच, ऐसा लिख सकते हैं, नौ और पाँच चौदह, तो ये नौ पेयर तो बन जाएंगे, ठीक है, लेकिन ये दो के पांच पेयर जो है वो नहीं बनेंगे, इसलिए ये ज़ीरो नहीं हो पाएगा। तो कितने आएंगे NUMBER OF ZEROS, ये आएंगे कितने, नौ। क्लियर? अब आ गया समझ में पूरी तरह से। चलिए आगे एग्जाम्पल देखते हैं। ये लिखा हुआ है स्टूडेंट ट्वेंटी फैक्टोरियल या one into two into dash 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 कहाँ तक, ट्वेंटी तक आपको मल्टीप्लाई करना। अब ये कंटिन्यूस नंबर है, कंसेक्यूटिव नंबर है, लगातार आने वाले नंबर है जिनका मल्टीप्लाइड हो रहा है। इसमें आपको क्या करना है, नंबर ऑफ टूज फाइंड नहीं करना, क्योंकि नंबर ऑफ टूज क्या होंगे, हर दूसरे स्थान पर होंगे जो कि बहुत ज़्यादा होंगे। हमें क्या करना है, जिसकी संख्या कम हो, मतलब पाँच, जो पांचवें रैंक पर आएगा बार बार, है ना, उसकी संख्या निकालना। तो हम यहाँ पर क्या फाइंड करेंगे, नंबर ऑफ फाइव्स। ठीक है, नंबर ऑफ फाइव्स निकालने का तरीका मैंने बता दिया है। ट्वेंटी अपॉन फाइव, पाँच चौके बीस, एक ही बार में आ गया, इससे छोटा, मतलब NUMBER OF ZEROS कितने होंगे इसमें, NUMBER OF ZEROS होंगे फोर। क्लियर है? चलिए इसमें देख लीजिए, इसमें पचास फैक्टोरियल मतलब वन से लेके पचास तक मल्टीप्लाइड, तो पचास फैक्टोरियल में पाँच का भाग दोगे आप कितना आ जाएगा, ये दस बार चला गया, फिर दस में फिर से चला जाएगा, तो पाँच दूनी दस हो जाएगा। अब दो इससे छोटा आ गया तो डिवाइड नहीं जाएगा, तो दस और दो बारह, NUMBER OF ZEROS कितने हो जाएंगे बारह, और यहाँ NUMBER OF ZEROS कितने हो जाएंगे, यहाँ हो जाएंगे फोर। क्लियर है, बहुत आसान है। अगला सवाल लिखा है हंड्रेड फैक्टोरियल, मतलब one into two into up to hundred, तो हंड्रेड फैक्टोरियल निकालना है, मतलब नंबर ऑफ फाइव आपको देखना पड़ेगा। तो डिवाइड देते जाओ, पाँच दूनी दस, ठीक है, बीस बार चला गया, फिर बीस में पाँच का फिर से डिवाइड दोगे तो पाँच चौके बीस, अब चार इससे छोटा है, डिवाइड जाएगा नहीं, मतलब कितना हो जाएगा चौबीस, तो NUMBER OF ZEROS कितने बनेंगे, चौबीस बनेंगे। क्लियर है। पाँच सौ फैक्टोरियल में भी डिवाइड दे दो पाँच का, तो पाँच से डिवाइड देंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हंड्रेड, फिर हंड्रेड में दोगे पाँच का डिवाइड कितना आ जाएगा, ये जाएगा बीस बार, फिर यहाँ बीस में पाँच का डिवाइड तो पाँच चौके बीस, तो जोड़ लेना, ये जाएगा एक पच्चीस। ठीक है, इसका जो मतलब होता है फर्स्ट डिवाइड जो दे रहे हो वो दिखाता है फाइव की पावर वन कितने बार आ रहा है, यहाँ पर जो डिवाइड दे रहे हो वो क्या दिखाता है फाइव की पावर टू कितने बार आ रहा है, और यहाँ पर जो डिवाइड दे रहे हो वो क्या दिखाता है फाइव की पावर थ्री कितने बार आ रहा है। ठीक, मतलब फाइव की पावर टू का मतलब पच्चीस कितने बार आ रहा है मल्टीप्लाइड में। यहाँ इंटू में करोगे तो देखो पच्चीस एक बार आएगा, है ना, फिर ऐसे करके कितने बार आएगा, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, up to dash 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 पाँच सौ तक।
ठीक है, मतलब 25 जो है वो कितने बार आएगा, 20 बार आएगा। ठीक है, वैसे यहाँ 125 कितने बार आएगा, 5 की पावर 3 का मतलब 125, 125 मल्टीप्लाइड में कितने बार आएगा, 4 बार आएगा। ठीक है, तो सबको टोटल कर लेंगे, ये कितना हो जाएगा, सॉरी ये गलत लिख गया है मुझसे, ये कितना हो जाएगा, 124 हो जाएगा। ठीक है, ये जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 124। क्लियर है, मतलब NUMBER OF ZEROS हमारे कितने बनना चाहिए, 500 फैक्टोरियल में 124 बनना चाहिए। क्लियर है, आगे समझ में। चलिए अगला लिखा हुआ है, ये तो मैंने बता दिया 100 फैक्टोरियल 500 फैक्टोरियल ये हो गया। अब इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 9 और 10, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है। इसमें देखिए 1 into three into five into seven into nine dash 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 कहाँ तक, ninety nine into one zero one. ये कैसे नंबर लिखे हैं, ये ऑड नंबर लिखे हैं। ठीक है, इसमें 5 तो मिल जाएगा आपको, ध्यान से देखिए इसमें 5 तो मिल जाएगा, लेकिन क्या नहीं मिलेगा, 2 नहीं मिलेगा। और 0 बनाने के लिए 5 और 2 दोनों का होना ज़रूरी है मल्टीप्लाइड में, लेकिन इस सवाल में तो सिर्फ 5 ही आएगा क्योंकि विषम संख्याओं का मल्टीप्लिकेशन है, ऑड नंबर्स का, तो सम संख्या तो आएगी ही नहीं। इसका मतलब कितने भी 5 ले लो आप, 0 नहीं बनेगा। तो इसमें NUMBER OF ZEROS कितने हो जाएंगे, NUMBER OF ZEROS कितने हो जाएंगे, 0, एक भी 0 नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि विषम संख्या है और विषम संख्याओं का मल्टीप्लाइड करते हैं तो कभी 0 नहीं आता है। ठीक है, आगे समझ में। ये जो क्वेश्चन है ये मैं आपको दे रहा हूँ होमवर्क के लिए, आप इसको सॉल्व करना, जितना मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया अभी तक उस हिसाब से आप इसको सॉल्व करना और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि NUMBER OF ZEROS कितने आ रहे हैं। क्लियर है, आगे समझ में। तो ये थी आज की हमारी बिल्कुल बेसिक क्लास, ठीक है, और कुछ इजी जो एग्जाम्पल होते हैं ताकि आपका बेस क्लियर हो जाए वो मैंने आपको आज बता दिए। ठीक, अगली क्लास में हम कुछ अच्छे लेवल के सवाल लेके आएंगे जिससे आपको समझने में और आसानी होगी और एग्जाम के लिए आपको बहुत हेल्पफुल होगा। पर फिर भी अगर आपको बेसिक में कोई डाउट है, आपको लगता है कहीं पर कुछ छूट गया या कुछ समझ में नहीं आया, तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। So thanks for watching, for more update please like share and subscribe.